आप देख रहे हैं TNB कैमरे के सामने आएं वो भी अपनी पतनी के साथ दोनों की फोटोस सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल भी हो रही है पिछले चार महीनों में मनोरंजन जगत खास कर बॉलिवुड में बहुत कुछ हुआ है जुलाई में शिल्पा शेटी के पति राजकुंद्रा को कतित अश्कलील फिल्म निर्मान और वितरन मामले में गरबतार किया गया था ये एक बहुती बड़ा विवाद था राजकुंद्रा को सितंबर में जमानत मिली थी जिस दिन उन्हें रिहा किया गया उस दिन वे निराज दिखे और तब से वे लोग प्रोफाइली बने रहें यानि अब तक राज कुंद्रा की अबिनित्री पत्नी शिल्पा शेटी कुंद्रा के साथ उनकी मंदर यात्रा के तस्वीरे वारेल हो रही है हिमाचल में जुवाला जी देवी और माच चमूंडा देवी मंदर के दर्शन के लिए शिल्पा को राज का हाथ पकरे देखा गया शिल्पा शेटी ने पत्ती राज कुंद्रा के साथ हिमाचल प्रदेश की यात्रा के दोरान विभीन मंदिरों के तस्वीरे और वीडियो को शेयर किया शिल्पा शेटी और राज कुंद्रा ने हिमाचल प्रदेश के अस्थाने लोगों के साथ पोस्ड भी दिये शिल्पा ने अपने इस्टाग्राम स्टोडी में फोटोज और वीडियो बी साज़ा किये हालकि राज कुंद्रा इन तस्वीरों और वीडियो से गयाब नज़र आए थे इन तस्वीरों और वीडियो के वायरल होने से पहले शिलपा-शिती की कश्मीर में वैशनो देवी मंदिर की यातरा ने सुर्खिया बटोरी थी उस समय वो अकेले यातरा करने निकली थी इस बार राज शिलपा के साथ परिवार के बाकी लोगों के साथ गैत हैं आपको बतादे कि शिल्पाशेटी के पती पर अश्लील फिल्मों के फिल्मांकन वा मुवाइल आप के जर्ये आन एर करने का मामला दर्ज है जिसमें 60 दिनों तक राजकुंद्रा जील में है। राजकुंद्रा को 60 दिन बाद अदालत से जमानत मिले और जमानत मिले के बाद अबिनित्री शिल्पाशेटी पती के साथ देवभूमी में सिद्र शक्ती पीटों पर माता टेक कर आशिरवाद ले रही हैं ताकि इन सभी मामलों से राजकुंद्रा मुक्त हो जाए।